दोस्तों कुछ दादी अम्मा को पैसे से भी हम लोग हेल्प करना चाहते हैं। ये अम्मा लीजिए, दोनों हाथ से धरिए, ये आपका राशन पानी कुछ करिएगा। Hi friend, welcome my new blog. और आज आपको मैं लेके आया हूँ वो पहाड़ जो देख रहे हैं आप आप सोच रहे होंगे पहाड़ क्यों दिखा रहा है, तो मैं आज आपको दिखाना चाहता हूँ वो पहाड़। उस पहाड़ के बीच दोस्तों, उस पहाड़ के बीच एक बूढ़ी दादी अम्मा रहती है जो कि सिर्फ अकेली रहती है। आज हम उन्हीं के पास जाएंगे उस जंगल के बीच में और वहाँ पे उनका जाके कुछ मदद करेंगे। इस भाई ने हमें बताया दादी अम्मा के बारे कि वो जंगल के बीच में रहती है। आइए भाई, ये भाई हैं जो इनके द्वारा उनको देखा गया और ये हमारे सब्सक्राइबर भी हैं। तो आज चलते हैं, दादी अम्मा का कुछ हेल्प करते हैं। दोस्तों आज हम आए हुए हैं झारखंड के सिमडेगा ज़िला से 40-50 किलोमीटर की दूर पर स्थित कुरुडेग प्रखंड के कालोअम्बा गांव के ऊपर एक पहाड़ है, उसी पे आए हुए हैं दादी अम्मा से मिलने। दोस्तों हम लोग दादी अम्मा के घर की ओर जाने के लिए निकल पड़े तो फिर रास्ते में देखे दादी अम्मा को आते हुए और हम उनके पास पहुँचे और दादी अम्मा से पूछे कि आप कहाँ पहाड़ से नीचे आई हुई थी, तो वो बोली कि मैं राशन का सामान लेने आई हुई थी, अब घर की ओर जा रही हूँ। तो दोस्तों हम भी उनके साथ हो लिए। देख सकते हैं दोस्तों दादी अम्मा की ज़िंदगी कितनी कठिनाइयों से भरा है और वो किस तरह एक एक कदम आप देख सकते हैं। दादी अम्मा थक गई है, कितना मुश्किल से भरा इनका ज़िंदगी होगा और वो कितना मेहनत कर रही है। आप किधर देख सकते हैं कितना पथरीली भूमि है और इस पे दादी अम्मा जंगलों के बीच में रहती है। मैं भी थक गया। दादी अम्मा की दिनचर्या का हिस्सा है ये। रोज़ इसी तरह घर के काम, जंगल में लकड़ी बीनना, ये सारा काम अकेली करती है दादी अम्मा। फाइनली गाइज हम लोग पहुंच चुके हैं दादी अम्मा का घर। और यही है भैया? हाँ यही है। हाँ, अब अंदर की ओर आते हैं। अम्मा की ऐसी हालत देख के बहुत दुख होता है दोस्तों। और आज अम्मा से जानेंगे यहाँ पे अकेले रहने का कारण। आप देख सकते हैं कितना घनघोर जंगल है, जंगली जानवर घूमते रहते हैं और दादी अम्मा यहाँ पे रहती है। भाई साहब बता रहे थे क्योंकि ये थोड़ा कम सुनती हैं, कम सुनती हैं, थोड़ा कम भी देखती हैं। तो बता रहे थे इनका एक जो बेटा है और एक बेटी है, तो दोनों बाहर रहते हैं। बेटी का शादी हो चुका है और बेटा का भी हो चुका है। हाँ, वो दोनों दादी अम्मा को अकेले छोड़ के रहते हैं। ज़रूरी नहीं है दोस्तों कि अमीर रहने पर ही किसी की मदद किया जा सकता है। हमारे पास जो भी है, जितना भी है, हम उसी से भी दूसरे का मदद कर सकते हैं। तो आज हम लोग दोस्तों वही मदद करने आए हैं दादी अम्मा को। मैं दर्द बता नहीं सकता हूँ आपको, इस समय में इनका जो एज हो रहा है अस्सी साल के करीब हो रहा है इनका एज, और इस एज में भी बेचारी इतना मेहनत, इतना पहाड़, इतना जंगल चढ़ती है, अकेला खाना बनाती है। इनको राशन के लिए भी पाँच किलोमीटर नीचे पहाड़ के नीचे जाना पड़ता है, फिर आती हैं। और दादी अम्मा के साथ भी कोई ऐसा नहीं है जो उनका हेल्प करे। मैं चाहता हूं दोस्तों इसी तरह जहां भी आपको किसी का मदद करने के लिए मिले तो ज़रूर मदद कीजिए। मदद करने के लिए ज़रूरी नहीं कि अमीर ही होना ज़रूरी है, आपके पास जितना है उससे ही उतना मदद कर सकते हैं। और अम्मा को आज हम लोग कुछ मदद करेंगे। अम्मा ये कुछ खाने के लिए लाए हैं, ये रखिए, आप खाइएगा। और दादी अम्मा को पैसे से भी हम लोग हेल्प करना चाहते हैं कि आपका राशन पानी कुछ करिएगा। और भगवान से मैं प्रार्थना करता हूँ कि आपका बाल बच्चा बढ़िया से आए, आपके पास रहे या फिर आपको ले जाए। और प्रशासन से भी मैं कहूँगा कि इनको थोड़ा सा ध्यान दिया जाए, जंगलों के बीच में रहती है और बहुत ही इनका हालत ख़राब है। दादी अम्मा कुछ कहना चाहती है, एक बार दादी अम्मा से सुनते हैं।
बोलो।
हाँ कह कह कह।
मोर बेटी दे ना देखे ना मोर दामाद नहीं देखे मोर बेटी दामाद नहीं देखे ना मोर नाती नहीं देखे। आवे न हलो का होथी सनी के है ना मोके एक भाड़ा पानी नहीं लाइन दे ना एक लोटा पानी नहीं आइन दे। मैं अकेले से अकेले रहन तो मोके आसरा करेन है। मोके पैसा कौड़ी हमारा यो नहीं देता मैं कहाँ से पैसा दे मैं कोनो लुरिया लोरे पारत हो ना मैं कोनो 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 करे के नहीं पारत हो तले चले बुले जाए के नहीं पारत हो तो मैं का लेके मन के पैसा दे मोके पोसबै के मन के पोसबू। ई मोर हालत गोरगोरा तले कहाँ के मन के देखबू।
हेठे हेठे के नीचे घर का करनी बनाइस?
हेठे घर केकर केकर जगह में घर हेठे बनावे केकर जगह में ई तो मोर नाप जमान है जमीन है के नाप जगह में मैं बनाए तो केकर दूसरा एरिया में कहाँ से बनावे बना ही नहीं सकूँ लड़ाई हो जाई तो।
हेठे बटे हाँ।
दोस्तों दादी अम्मा का जो दर्द आप देखे और उनसे जो बात किए सुन के बहुत ही दर्द होता है कि कैसी बेटी और बेटा लोग रहते हैं जो बूढ़ी अम्मा को अकेले इस घर में छोड़ के भगवान के भरोसे चले गए हैं। कोई नहीं आते हैं, ना सुख में ना दुख में। दादी का कहना है वो अकेले ही रहती हूँ और तबीयत उबीयत ख़राब कुछ भी होता है कोई देखने वाला नहीं है, एक लोटा पानी देने के लिए भी कोई नहीं है। ये हमारे जन्मदाता हैं, आप इनको ना भूलें क्योंकि इन्हीं के बदौलत हम लोग भी हैं आज। और जो बेटा और बेटी ऐसे करते हैं दोस्तों, मैं ही कहना चाहूँगा कि आप ऐसा ना करें, बहुत दर्द होता है। आज इनकी जो हालत है, जो परिस्थिति है, वो देख के हमें भी बहुत बुरा लगता है। और कोई भी बच्चा अपने माँ बाप के लिए ऐसा ना करे।
बहुत बहुत अच्छा करला मोके के धन्यवाद। मोके बहुत पैसा कौड़ी हो देला सब बातचीत में तो सहारा करला मोके बहुत धन्यवाद। मैं तोहर से बहुत अर्जी मांगत हूँ मैं ठीक ठीक मोके अच्छा धन्यवाद तोके देवत हूँ और मोके तोहरे में धन्यवाद के मोके अच्छा करत था।
दोस्तों मेरा ब्लॉग अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को शेयर करें। इसी तरह दोस्तों मेरे और भी ब्लॉग देखने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें। जय हिंद।